देखते जाओ क्वेश्चन और आंसर मुझे बताते जाओ। फर्स्ट क्वेश्चन क्या था, क्योंकि इमरजेंसी मतलब किस ब्रेक के फेल होने पर इमरजेंसी ब्रेक अप्लाई किया जाता है, ठीक है। क्या क्वेश्चन है, किस ब्रेक के फेल होने की स्थिति में इमरजेंसी ब्रेक लगाया जाता है, पार्किंग ब्रेक, सर्विस ब्रेक या रिटार्डर ब्रेक या ऑल। तो ये सर्विस ब्रेक इसका ऑप्शन है कि सर्विस ब्रेक जब फेल करेगा ना तो उस केस में क्या है कि इमरजेंसी ब्रेक लगाया जाएगा, ठीक है। सेकेंड में क्या है कि what is the full form of S A H R. ये बताए हुए थे कि फेलसेफ जो दो ब्रेक होना चाहिए कम से कम उसमें से एक फेलसेफ होना चाहिए, तो कैसा ऑपरेट होना चाहिए, स्प्रिंग अप्लाइड हाइड्रोलिकली रिलीज होना चाहिए, ठीक है। ये भी बहुत लोगों को फुल फॉर्म पता नहीं था, अगर क्लास अटेंड किए हो गए तो ही फुल फॉर्म पता होगा, नहीं तो फुल फॉर्म फिर पता होने का सवाल ही नहीं उठता है। तो ऐसा छोटा छोटा चीज है जो गजेट में दिया हुआ है तो हो सकता है उठा कर दे दे कभी। अब ये क्वेश्चन दिया हुआ है कि क्या प्रॉक्सिमिटी वार्निंग डिवाइस जो होता है वो सभी में फिट किया जाता है, सभी एच ई एम एम में? जो प्रॉक्सिमिटी वार्निंग डिवाइस होता है वो क्या सभी एच ई एम एम में अवेलेबल रहता है? नहीं, वो सिर्फ डंपर में जो चलता है ना रोड पे, डंपर जैसे जो चल रहा है होल रोड पे, बस उसी में अवेलेबल रहता है। तो ये भी क्वेश्चन बहुत लोगों का गलत हुआ होगा। तो ये पूछे थे क्या दिया गया स्टेटमेंट सही है? नहीं, वो दिया गया जो स्टेटमेंट है वो गलत है, क्योंकि ये प्रॉक्सिमिटी वार्निंग डिवाइस सिर्फ डंपर में अवेलेबल होता है। डंपर हो गया, टीपर हो गया, ट्रक हो गया। No bump circuit is a safety features of which H E M M. तो नो बम्प सर्किट का सभी को पता ही है, या ब्रेकआउट रेंज आ जाता है ना, या नो बम्प सर्किट तो है ही क्वेश्चन। एक और क्या था बताओ तो सभी लोग, ड्रिल में एक और सेफ्टी डिवाइस क्या था जो हम पढ़ाए हुए थे, एक dead man safety, dead man safety था ना स्विच, तो किसमें होता है, ड्रिल का है। तो बहुत लोगों को ये लगता है कि नन ऑप्शन नहीं हो सकता है, चलो ये तीन है, तीन में किसी एक में लगा दो, टिक मार दो एक में, नन छोड़ो, ये डंपर सवल ड्रैगलाइन किसी ना किसी में होता होगा, चलो उसी में टिक लगा देते हैं, तो उस तरीके से गलत हो जाएगा। ये क्या हो जाएगा इसका आंसर, नन, कि नो बम्प सर्किट जो होता है वो सेफ्टी फीचर्स किसका है, ड्रिल मशीन का है, लेकिन यहाँ ऑप्शन में ड्रिल मशीन नहीं था। तो एग्जाम में हो सकता है कि एक आध क्वेश्चन नन वाला भी रहे, तो तुम लोग को बहुत सावधानी से उस क्वेश्चन का आंसर टिक करना है, ठीक है।
अब क्या है ये, in which among the following machines warning system for operator fatigue is fitted. बोले ना कि ऑपरेटर पे पूरा नजर रखे हुए रहता है, वो जो वार्निंग डिवाइस जो ऑपरेटर फैटिग वाला रहता है वो क्या होता है, उसका आंख से लिंक रहता है कि अगर ऑपरेटर स्लीपिंग मोड में गया तुरंत वो बजना स्टार्ट हो जाएगा। तो ये सभी एच ई एम एम में होता है, डंपर की खाली बात नहीं है, डंपर, ड्रैगलाइन, सॉवेल या ऑल एच ई एम एम, तो ये सभी एच ई एम एम में वो चीज़ होता है। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑल एच ई एम एम। अब आता है गार्लैंड ड्रेन क्या होता है। ये क्वेश्चन तुम लोग का एनसीएल का जो 2018 का ओवरमैन का एग्जाम का है ना, 2018, वहां से ये क्वेश्चन हम उठाए हुए थे कि गार्लैंड ड्रेन क्या होता है। तो ये गार्लैंड ड्रेन क्या होता है, ये वाटर ड्रेनेज है, मतलब जहां अपना बेंच है ना, माइंस जहाँ है, ये क्या करते हैं हम लोग की जो सरफेस वाटर होता है ना उसको डाइवर्ट करने के लिए हम लोग एक गार्लैंड ड्रेन बना लेते हैं कि जो भी पानी आए वो इसी से निकल जाए, माइंस में जाए ही ना, फेस वगैरह में ना जाए वो माइन। तो ये क्या है, एक तरीके से वाटर ड्रेनेज है, वाटर को ड्रेन करने का काम करता है। तो ये क्वेश्चन बहुत लोगों का गलत हुआ है। क्यों गलत हुआ ये क्वेश्चन बताओ तो तुम लोग। बहुत लोगों को बोला कि सर हमको समझ में ही नहीं आया क्वेश्चन क्या था, ये क्वेश्चन हम हिंदी में डाले ही नहीं थे, ठीक है ना, सिर्फ इंग्लिश में रहने दिए कि गार्लैंड ड्रेन क्या होता है। कितने लोगों का ये क्वेश्चन गलत हुआ है? एक मिनट, मोबाइल में मेरा लॉगिन नहीं हो रहा, थोड़ा दिक्कत हो रहा है, इसलिए हम तुम लोग किसी का मैसेज नहीं देख पा रहे हैं। एक मिनट यार, ठीक है। फिर लास्ट को मतलब टेस्ट में भी हम दिए थे ईसीएल से रिलेटेड क्वेश्चन था कि जो राजमहल में जो माइन डिजास्टर हुआ था वो किस कारण से हुआ था, ब्लास्टिंग के कारण हुआ था या स्टार्टअप फेलियर हुआ था या फायर हुआ था या एक्सप्लोजन हुआ था। तो किस लिए हुआ था, बताया था कि सर्कुलर फेलियर हुआ था, मतलब क्या था, स्ट्राटा फेलियर एक तरीके से हुआ था। ये ओबी डंप जो था वही स्लाइड कर गया था, ठीक है।
Strata failure out of thirty में सेवनटीन करेक्ट हुआ था, बहुत कम करेक्ट हो रहा है। आउट ऑफ सेवनटीन में है ना, कम से कम मान के चलो पचासी से नब्बे परसेंट मार्क्स लेके आना होगा, ठीक है ना। जो भी हम क्वेश्चन सेट करते हैं अगर 85-90 परसेंट आता है तो भी अच्छा स्कोर कह सकते हैं, क्योंकि दो तीन क्वेश्चन तो हम ऐसा देते हैं कि गलत हो जाए। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, ये भी क्वेश्चन तुम लोग का हम एनसीएल ओवरमैन वाले से उठाए हुए थे कि जो प्रोडक्टिविटी होता है highly mechanised open cast mines का, वो किस पे डिपेंड करता है। तो हम परसेंटेज अवेलेबिलिटी भी तुम लोग को पढ़ाए हुए हैं। देखो हम जो भी चीज़ तुम लोग बताए हैं क्लास में, तो हम बेकार का चीज़ नहीं बताएं या एग्जाम में आने वाला कि नहीं आएगा वैसा नहीं बताएं, एग्जाम में हो सकता है आ जाए। परसेंटेज अवेलेबिलिटी को बताए हुए थे ना कि शेड्यूल शिफ्ट आवर, जो आठ घंटा का shift minus maintenance hour minus breakdown hour divide by schedule shift hour, इतना देर के लिए हम लोग के पास क्या रहेगा, मशीन अवेलेबल रहेगा। ये हो गया परसेंटेज, और हंड्रेड से मल्टीप्लाई कर दो तो परसेंटेज अवेलेबिलिटी निकल गया। अब यूटिलाइजेशन कैसे निकलेगा कि शेड्यूल शिफ्ट आवर मतलब आठ घंटा का शिफ्ट है, कुछ मेंटेनेंस में चला गया, मतलब ब्रेकडाउन पहले लिख लो, ब्रेकडाउन हुआ जिसके कारण मेंटेनेंस में चला गया, कुछ हम लोग माइनिंग वाला यूटिलाइज नहीं कर पाए, आइडल रख लिए, मशीन को चला नहीं पाए, तो ये होता है यूटिलाइजेशन। तो दोनों पे डिपेंड करता है कि मशीन हम लोग के पास कितना देर के लिए अवेलेबल रहा है और उसमें से कितना देर हम लोग मशीन को यूटिलाइज कर पाए हैं, तो इसलिए ये दोनों पे डिपेंड करता है। हाँ, ये नौ नंबर क्वेश्चन सभी लोगों का, अधिकतर लोगों का गलत हुआ है। क्यों गलत हुआ कि सभी लोग क्वेश्चन को ध्यान से नहीं पढ़े हैं, ठीक है ना। इस क्वेश्चन को ध्यान से मैक्सिमम लोग नहीं पढ़े हो। क्यों? हम क्या लिखे हैं क्वेश्चन के, factor of safety of slope of open cast mine dash होगा with decrease in pore water pressure. जब क्या होगा कि ये जो स्लोप है, मान लो ये स्लोप है, ये मान लो क्रैक था ये, ठीक है ना, क्रैक में पानी भरा होता था, क्या हुआ है अब क्रैक से पानी बाहर निकलने लगा है। अगर क्रैक में पानी बढ़ते जाता तो क्या होता, मेरा फैक्टर ऑफ सेफ्टी कम होता, अगर क्रैक में पानी बढ़ता तो। लेकिन यहाँ क्या लिखे हुए हैं कि पोर वाटर प्रेशर क्या हो रहा है, धीरे धीरे डिक्रीज हो रहा है। ये जो प्रेशर अप्लाई कर रहा था ना, वो धीरे धीरे कम होने लगा है, तो उस केस में क्या होगा, फैक्टर ऑफ सेफ्टी इंक्रीज होने लगेगा। तो ये क्वेश्चन बहुत लोगों का गलत हुआ है। कितने लोगों का गलत हुआ है एक बार हम कमेंट देखना चाहेंगे। समझने में दिक्कत हुआ था। शंकर प्रकाश तुम्हारा सही था। कितने लोग सही मारे थे इसमें, इस क्वेश्चन में, ये बताओ। ये जो हम क्वेश्चन बता रहे हैं उसमें से कितने लोग का सही हुआ था, कितने लोग का गलत हुआ है? समझने में दिक्कत हुआ था सर।
विकास का सही था। नीरज तुम्हारा क्या था, गलत था या सही था? रजत तुम्हारा क्या था? ठीक है, जिसका सही था तो सोचो कि चलो क्वेश्चन को वो सही तरीके से पढ़ रहा है, ठीक है ना। और जिसका गलत हुआ तो सोच लो कि वो रटा रटाया हुआ क्वेश्चन था कि फैक्टर ऑफ सेफ्टी अगर आएगा पानी वाला केस में तो उसमें मार देना है कि डिक्रीज होता है, लेकिन क्या है क्वेश्चन ध्यान से पढ़ना है कि फैक्टर ऑफ सेफ्टी क्या होगा, अगर पोर वाटर प्रेशर कम होगा तो फैक्टर ऑफ सेफ्टी बढ़ेगा, ठीक है ना। तो अब होगा कि अगर एग्जाम में उल्टा क्वेश्चन दे दिया तो तुम लोग का ये सही हो जाएगा, गलत नहीं होगा। तो क्या होगा, फैक्टर ऑफ सेफ्टी यहाँ पे इंक्रीज होगा, ठीक है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन आते हैं, क्या है, it is not related with, with dragline. ये ड्रैगलाइन जब हम पढ़ाए हुए थे वहां बताए हुए थे, और ये क्वेश्चन जो है ना एनसीएल ओवरमैन का ही है। तो ड्रैगलाइन में क्या नहीं होता है, ड्रैग तो होता ही है, हॉइस्ट भी होता है, स्विंग भी होता है, क्या नहीं होता, क्राउड होता है। क्राउड कहाँ पे होता है, क्राउड सॉवेल वगैरह जो मशीन होता है वो सब क्राउड करता है, ठीक है ना। ये स्पेशल हम मेंशन किए थे, ये सभी का सही हुआ कि नहीं, ये इसका सभी का सही हो जाना चाहिए था आंसर। कितने लोगों का सही हुआ है, अब हम सभी लोगों का कमेंट भी देख पाएंगे, ठीक है, सही हुआ ना, ये क्वेश्चन मैक्सिमम लोगों का सही होना चाहिए, ठीक है ना। अब ये देखो, कोयला का भारत में मेन यूज क्या होता है, भारत में, इंडिया में कोयला का मेन यूज कहाँ किया जाता है, किसान खेती करने के लिए क्या करता है, क्या तेल वगैरह निकालने के लिए, या पावर जनरेशन करने के लिए, या तीन ही ऑप्शन इसमें दिए थे ऐसा लग रहा है। तो इसमें क्या हो गया, पावर जनरेशन में। अभी देखे थे ना जब कोरोना के टाइम में जगह जगह क्या हो रहा था कि पावर प्लांट में कोयला खत्म हो जा रहा था, ऐसा वाला सिचुएशन आया हुआ था। तो उस टाइम क्या था, एकदम फुल कोयला पे प्रोडक्शन पे बहुत ज़्यादा जोर आ गया था, ऊपर से बहुत ज़्यादा प्रेशर आ गया था, कोयला दीजिए। डेली का था कि उस टाइम अंठावन रेक सत्तर रेक ऐसा निकलता था, मतलब सभी सब्सिडरी था रिकॉर्ड पे रिकॉर्ड बना रहा था सिंगल डे डिस्पैच करने का, कि एक रेक में मान के चलो पैंतीस सौ टन कोयला आता है, ठीक है ना, एक रेक में जो रेलवे का वैगन आता है एक रेक में पैंतीस सौ टन कोयला। तो सिंगल सिंगल डे में रेक अस्सी रेक निकल जा रहा था, ऐसा था सिचुएशन उस टाइम। उस टाइम इतना डिमांड आ गया था कोयला का कि अभी क्या है कि फिर जब कोयला का डिमांड कम हो गया, उस टाइम था कि अगर खराब कोयला भी निकाल लेते हैं ना हम लोग, मिट्टी वाला भी मिक्स्ड वाला भी, तो वो भी कोयला मार्केट में चला जा रहा था, ऐसा था डिमांड उस टाइम। डोजर का यूज किस लिए किया जाता है? डोजर क्या ट्रांसपोर्टिंग पर्पस के लिए करते हैं? नहीं। स्क्रीनिंग और क्रशिंग के लिए करते हैं? नहीं। लोडिंग पर्पस के लिए करते हैं? नहीं। लेवलिंग और पुशिंग के लिए करते हैं, हाँ ठीक है। अब देखो ये भी क्वेश्चन बहुत लोगों का गलत हुआ है ना, ये भी क्वेश्चन बहुत लोगों को क्या कंफ्यूजन कुछ हुआ है जिसके कारण से ये क्वेश्चन गलत हुआ। कितने लोगों का क्वेश्चन गलत हुआ बताओ? थर्टीन नंबर क्वेश्चन कि moving front of a mine is called, कि जो मूविंग फ्रंट होता है किसी माइंस का वो क्या कहलाता है? तो क्या होता है, हमेशा ध्यान रखो, हम लोग क्या फेस ही का मान लो डेली तो फेस ही प्रोग्रेस होता है ना, फेस जिस जगह पे काम हो रहा है वही फेस का प्रोग्रेस होता है। तो हमेशा जो मूविंग फ्रंट होता है ना वो फेस कहलाता है। कट बर्डन, एक लड़का कौन बता रहा था बर्डन, शायद इसे फोन पे बात हो रहा था, नाम भूल जा रहे हैं, बोला कि सर हम बर्डन समझ के मारते हैं। बर्डन होता है बताओ तो? बर्डन तो हो गया कि ब्लास्टिंग में बताएंगे बर्डन, आज उसके ब्लास्टिंग में थे ना तो आज अच्छे से होल वगैरह का फोटो वगैरह भी ले लिए हैं, और आज ब्लास्टिंग फ्यूम्स का पिक्चर भेज दिए थे, होता है ना कि रेडिश ब्राउन कलर, कलर का। ये क्वेश्चन क्या था, in open cast mine highest gradient of any road. अब ये भी क्वेश्चन बहुत लोगों का गलत हो गया है। सभी लोग सोचा कि रोड है मतलब होल रोड है तो ये ग्रेडियंट वन इन सिक्सटीन से अधिक नहीं होना चाहिए, ठीक है। लेकिन क्या है यहाँ पे जो रैंप भी होता है ना एक तरीके से, मान लो रैंप हो गया एक बेंच से दूसरे बेंच में जाने के लिए, तो वो भी एक तरीके से क्या मान लो एक होल रोड का ही पार्ट है, ठीक है ना, होल रोड है वो होल रोड का ही एक तरीके से पार्ट होता है। तो इसलिए इसका आंसर क्या होना चाहिए, जो रैंप होता है उसके बारे में पूछ रहा है, तो वन इन टेन कि जो स्टीपेस्ट ग्रेडियंट किसी का भाई हाईएस्ट ग्रेडियंट जो एनी रोड है होल रोड मतलब माइंस में, तो रैंप होता है जिसका ग्रेडियंट वन इन टेन होता है। और ये क्वेश्चन समझ रहे हो तुम, सोचो तुम ये बताओ कि ये NCL MS ये ओवरमैन का क्वेश्चन है, ये क्वेश्चन तुम लोग बहुत बार देखे होगे, दो हज़ार अठारह का ही क्वेश्चन था, ये क्वेश्चन तुम लोग बहुत बार देखे होगे, फिर भी ये क्वेश्चन गलत हो रहा है।
इतना तो जान गए थे आप, इतना इजी देंगे नहीं, है ना। <laughs> देखो कल था कि मेरा था कि चार पांच क्वेश्चन है ना, थोड़ा हम इजी वाला भी दिए थे कि लड़के लोगों का थोड़ा कॉन्फिडेंस बढ़े, ठीक है ना। हमको क्या पता था कि तुम लोग सोच लोगे कि सर तो हमेशा हार्ड ही क्वेश्चन सेट कर देंगे। ये ऐसा क्यों है सर? रैंप होता है ना, हम क्या बताएं कि एक बेंच से दूसरे बेंच में जाने का रास्ता रैंप कहलाता है, ठीक है ना। लेकिन रैंप बहुत बार क्या होता है कि मान लो होल रोड है, ये ये मेन होल रोड है, ठीक है ना, ये होल रोड हो गया। और इसी में एक मान लो बेंच इधर है, दूसरा बेंच यहाँ है, तो एक बेंच से दूसरे बेंच में जाने का भी रास्ता क्या कहलाता है, रैंप कहलाता है। तो होल रोड का जो छोटा सा पोर्शन है ये क्या का हो गया, यहाँ पे रैंप हो गया, कि एक बेंच से दूसरे बेंच में पहुंच रहे हैं। अब बाकी हॉल रोड मान लो इधर निकल गया माइन से और कहीं लेके गया, ठीक है ना। तो इसलिए क्या है ये रैंप होल रोड का ये पार्ट होता है, तो इसलिए रैंप का पूछ रहा है ग्रेडियंट कितना होगा, तो वन इन टेन होगा। तो इजी क्वेश्चन भी होता है, मतलब है कि गलत करो ही करो ऐसा वाला सिचुएशन हो जाता है। तो ऐसा ही एग्जाम में भी सिचुएशन आएगा, ठीक है ना। ग्रेडियंट ऑफ होल रोड, तो ये सभी को पता है वन इन सिक्सटीन। ये हम क्वेश्चन लॉलीपॉप वाला दिए थे कि किसी गलत ही नहीं होना चाहिए क्वेश्चन, है ना। अब है क्या इस क्वेश्चन में कि सेफ्टी फीचर्स इन डंपर, कि डंपर में सेफ्टी फीचर्स क्या होता है, ये भी क्वेश्चन तुम लोग का डब्ल्यू सी मतलब इसी मतलब एनसीएल का ही क्वेश्चन है, पुराना क्वेश्चन। एवीए होता ही है, रियर व्यू कैमरा होता ही है, प्रॉक्सिमिटी वार्निंग डिवाइस होता है, तो ऑल ऑफ द अबव हो गया। क्या हम लिख क्या बोल रहे हो यार, प्रॉक्सिमिटी में डंपर क्यों नहीं लिए? डंपर तो लिए, ऑल ऑफ द अबव है इसका आंसर ना। रियर व्यू कैमरा भी होता है, एवीए भी होता है। एवीए क्या होता है, ऑडियो विजुअल अलार्म, कि जब भी डंपर ब्रेक होता है ना तो उसमें ऑटोमेटिक है कि ऑडियो विजुअल अलार्म, पहले इसका फुल फॉर्म ही तुम लोग जान लो, ठीक है ना। ऑडियो विजुअल अलार्म क्या होता है किसी को नहीं पता, हम दिखा देते हैं वीडियो में, ठीक है ना। एक मिनट, हम तुम लोग दिखाना चाहते हैं यूट्यूब पे ऑडियो विजुअल अलार्म क्या होता है, ठीक है ना। ऑडियो विजुअल सब चीज पता होना चाहिए।
मतलब ब्रेक करता है ना, रिवर्स जब करेगा तो उस टाइम अलार्म, मतलब जो साउंड प्रोड्यूस होता है वही ऑडियो विजुअल अलार्म होता है। देखो इसमें, ठीक है ना, ऐसा ही तो इसमें दिया हुआ है, बाकी डंपर का इसमें दिए नहीं रहा है, नहीं तो तुमको डंपर का भी हम दिखा दिए रहते हैं। ये नहीं है, आवाज नहीं आ रहा वीडियो का ना, अच्छा ठीक, अच्छा छोड़ो, कल हम है ना माइंस से हम रिकॉर्ड करके ले आएंगे तुम लोग का। मतलब ये देखो ऑडियो विजुअल अलार्म मतलब क्या है, ये भी तुम मान के चलो, ये भी इसको बोला जाता है, ठीक है ना। ये क्या हो गया, जैसे जब गाड़ी वगैरह ब्रेक करते हैं ना, रिवर्स, जब रिवर्स में जाता है ना, तो एक अलग सा साउंड प्रोड्यूस होता है, जिसके थ्रू है कि जो भी आसपास में खड़ा रहता है ना पर्सन, वो सतर्क हो जाता है कि नहीं गाड़ी रिवर्स कर रहा है, ठीक है ना। पीछे से लाइट के साथ बजता भी है, हाँ पीछे से लाइट के साथ बजता भी है, कल उसको दिखा देंगे, ठीक है ना। ये क्वेश्चन कितने लोगों का गलत हुआ, बोलता है बहुत लोग कि सर ये याद ही नहीं हो पाया। क्यों नहीं याद हो पाया? मैनुअल बताओ कितना है, स्ट्रिपिंग रेशियो मैनुअल केस में कितना है, मैनुअल माइनिंग के केस में स्ट्रिपिंग रेशियो कितना है, जल्दी से बता, बताते जाओ सभी लोग, उसके बाद इस क्वेश्चन पे आएंगे हम। One point five is to one है मैनुअल केस में, यार अभी भी तुम लोग गलत कर रहे हो। सेमी मैकेनाइज्ड के केस में कितना है, सेमी मैकेनाइज्ड के केस में, सेमी मैकेनाइज्ड के केस में टू इज टू वन है। अब मैकेनाइज्ड के केस में आ जाते हैं। मैकेनाइज्ड के केस में पहले बकेट, बकेट व्हील एक्सकेवेटर का केस लेते हैं, ठीक है ना। तो इस केस में कितना है, three to four is to one. Shovel dumper का लेते हैं, ये कितना है, four to five is to one. और ड्रैग लाइन का लेते हैं, ये कितना है, eight to ten is to one. ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ये ध्यान रखना है। तो क्या हो गया यहाँ पे, stripping ratio in case of shovel dumper combination पूछे हुए, तो क्या हो जाएगा, यही तो होगा ना, four to five is to one. ये भी क्वेश्चन कुछ कुछ लोगों का गलत हुआ है।
अब देखो ये क्वेश्चन भी किसी का गलत हुआ है शायद। वार्निंग सिस्टम जो होता है ऑपरेटर फैटिग, हम बताया था ना रिकॉर्डिंग का सिस्टम भी रहता है। जैसे मान लो मोबाइल में हम लोग कॉल रिकॉर्ड निकालते हैं कि नहीं, कि मान लो कुछ दिन मतलब कितना भी दिन का निकाल सकते हैं ना मोबाइल में, लेकिन इस सब में क्या है कि अगर हम लोग ऐसा warning system for operator fatigue अगर उसका रिकॉर्ड निकालना रहा तो हम लोग पिछला छियानवे घंटा का ही निकाल सकते हैं। पाँच दिन का बोलेगा, दस दिन का बोलेगा तो नहीं निकाल पाएंगे, मतलब हम लोग पिछला छियानवे घंटा का ही निकाल पाएंगे। तो इसका आंसर छियानवे घंटा था। तो ये भी क्वेश्चन कुछ लोगों का गलत हुआ है। और ये सब का पता नहीं तुम लोग याद किए थे कि नहीं, कि सभी एच ई एम एम में सिर्फ किसको छोड़ के, क्राउलर माउंटेड मशीन जिसका speed less than twenty kilometre per hour होता है, उसको छोड़ के बाकी सभी एच ई एम एम में जो ब्रेक सिस्टम होता है ना, वो तीन चार पाँच जीरो के अकॉर्डिंग होता है, I S O तीन चार पाँच जीरो के अकॉर्डिंग होता है। तो यही क्वेश्चन यहाँ पे ये था। और ये किसका था बताओ तो, सभी किसी ना किसी का है। I S O three four seven one किसका था? I S O three four seven one किसका था ये? नहीं नहीं याद कर लो, हो सकता है ऐसा क्वेश्चन है ना, I S O वगैरह स्टैंडर्ड का क्वेश्चन एक दे दे उठा के, ऐसा हो सकता है। I S O three four seven one किसका था, I S O three four four nine किसका था, और I S O one zero two six five किसका था? रोप्स का कौन सा है? रोप्स का कौन सा है, थ्री फोर सेवन वन या थ्री फोर फोर नाइन? चलो बहुत लोग याद किए हो। थ्री फोर फोर नाइन जो है ना ये फोप्स है और ये रोप्स हो गया है ना, और ये हो गया ब्रेक जो हो गया डंपर में। और ये किसके लिए था, वन जीरो टू सिक्स फाइव। अब फुल फॉर्म भी याद रखना है। गोविंद नेटवर्क इशू तुम्हारी ओर से हो रहा है, मेरी ओर से नहीं हो रहा है। क्राउलर माउंटेड के लिए था ना ब्रेक सिस्टम जो रहता है। ठीक है चलो सभी लोग को याद है, तो जल्दी जल्दी से आते हैं। अब देखो ये क्वेश्चन भी कुछ कुछ लोगों का गलत हुआ है, ठीक है ना। क्यों गलत हुआ है कि पार्किंग ब्रेक का उपयोग करने का क्या उद्देश्य है हम लोग को, तो इसका क्या होता है कि जो स्टेशनरी व्हीकल रहता है ना, स्टेशनरी, ये पार्किंग ब्रेक सभी में होता है। कौन कौन सा ब्रेक सभी एच ई एम एम में होता है? पार्किंग ब्रेक हो गया, सर्विस ब्रेक हो गया और इमरजेंसी ब्रेक हो गया। ये जो होता है ये सभी एच ई एम एम में होता है। डंपर में क्या एक्स्ट्रा आ जाता है, डंप ब्रेक आ जाता है और रिटार्डर आ जाता है, ठीक है ना। डंपर में ये दो एक्स्ट्रा आता है। तो यहाँ पे क्या था क्वेश्चन कि what is the purpose of using parking brake. तो जो स्टेशनरी व्हीकल है ना, जो शांत खड़ा है, जो पार्क करके है रखा हुआ, उसके मूवमेंट को रोकने के लिए हम लोग पार्किंग ब्रेक का यूज करते हैं। तो यहाँ क्या था, to prevent the movement of stationary dumper. और हम स्टेशनरी वर्ड कहीं यूज नहीं किए, to prevent the movement of shovel नहीं, शोवेल को मूवमेंट को हम लोग रोकने के लिए नहीं यूज करते हैं। अगर शोवेल पार्क करके रखा हो ना, शोवेल अगर पार्क करके रखा हुआ है, उसके बाद अगर मूवमेंट ना हो, उसके लिए हम लोग पार्किंग ब्रेक का यूज करते हैं। तो ये दोनों ऑप्शन गलत हो गए। अगर स्टेशनरी वर्ड यूज किया रहता तो दोनों सही होता है, लेकिन स्टेशनरी वर्ड यूज नहीं किए हैं इसलिए ये दोनों नहीं हो गया, तो ये ऑटोमेटिक नहीं होगा, तो ये ऑप्शन सही होगा, ठीक है। तो आंसर को थोड़ा यहाँ ध्यान से पढ़ना था। रिटार्डर ब्रेक का यूज करने का क्या पर्पस है हम लोग का? तो रिटार्डर ब्रेक क्या होता है कि जब डाउन द ग्रेडियंट उतर रहा है, या इसको हम डाउन द ग्रेडियंट लिख दिए या डाउन हिल भी लिख सकते थे, ठीक है ना, कि जब डाउन हिल डंपर उतर रहा है तो उस केस में स्पीड को कंट्रोल करने के लिए ना, स्पीड को कंट्रोल करने के लिए हम लोग क्या करेंगे, रिटार्डर ब्रेक का यूज करेंगे। तो to slow down the speed of dumper down the gradient, तो ये हो गया। What will be the standard of F O P S, ये तो अभी तुम लोग बता ही दिए हो कि एफ ओ पी एस का स्टैंडर्ड, एफ ओ पी एस का फुल फॉर्म क्या हो गया, फॉल ओवर प्रोटेक्टिव स्ट्रक्चर, यही था ना। तो ये I S O three four four nine के अकॉर्डिंग है। ये क्वेश्चन क्या था कि operators cabin shall be designed, operator cabin किस प्रकार से डिजाइन किया जाना है, टेक्निकली, एर्गोनॉमिकली, साइंटिफिकली या ऑल ऑफ द अबव। क्या हो गया इसका, एर्गोनॉमिकली डिजाइन होना चाहिए। और कल हम जो प्रयास बैच में जो क्वेश्चन भेजे हुए थे ना, पाँच छः क्वेश्चन, जो भी लोग प्रयास बैच वाले अभी इधर क्लास कर रहे होंगे, तो उसमें जो शाम में हम सेकेंड क्लास वालों के लिए जो पाँच से छः क्वेश्चन जो भेजे हुए थे ना, वो सभी का सभी क्वेश्चन आज सेकेंड क्लास में आया हुआ था। सभी का सभी क्वेश्चन जो था ना सेकेंड क्लास में वो आया हुआ था क्वेश्चन। क्योंकि वो जब एग्जाम हो गया कंप्लीट तो फोन पे बातचीत हुई तो बताएँ कि कल आप जो ग्रुप में भेजे थे सर क्वेश्चन, वो सारा क्वेश्चन आ गया था।
ये क्वेश्चन का भी आंसर बहुत ज़्यादा हम लोग डिटेल में डिस्कस किए थे, रेगुलेशन भी हम उसमें खोल के दिखाए थे। क्या था कि डंपर जिसका कैपेसिटी लेस देन 35 टन है, तो किस टाइप का वहाँ fire detection and suppression system sufficient होगा, मैनुअल, सेमी ऑटोमेटिक या ऑटोमेटिक या ऑल ऑफ द अबव। तो क्या था कि अगर सेमी ऑटोमेटिक रहेगा तो सफिशियंट रहेगा। प्रोपेल शाफ्ट गार्ड किस मशीन की के में सेफ्टी फीचर्स के लिए यूज किया जाता है, प्रोपेल शाफ्ट गार्ड। तो ये भी बताए थे सभी को कि प्रोपेल शाफ्ट गार्ड होता है क्या हुआ था एक बार मशीन का, जो डीजे में सर्कुलर का हम एग्जांपल लिए, मतलब वहाँ से उठाए हुए थे कि एक बार टूट गया था, तो ये घूमता है, ये घूमता है ना प्रोपेल शाफ्ट, तो क्या होता है घूम के सर्विस ब्रेक को तोड़ दिया था। और सर्विस ब्रेक जब डैमेज हो गया था तो ग्रेडियंट में ये 5 फीट नीचे जो वाटर लॉक्ड एरिया था वहां पे जाके डंपर गिर गया था, 5 मीटर या 5 फीट जो भी था। तो जिसके कारण क्या हुआ था, ऑपरेटर का फैटल एक्सीडेंट हो गया था। तो इसलिए बोला है कि एक प्रोपेल शाफ्ट गार्ड प्रोवाइड करना है, शाफ्ट कि टूटे, अगर टूट भी जाए, गलती से ब्रेक हो जाए तो फिर भी ये वो कुर्सी के अंदर रहे, ये बाहर किसी को नुकसान ना करे। तो ये डंपर में फिटेड किया हुआ रहता है, ठीक है ना, ड्रिल सॉवेल वगैरह में नहीं होता है। ये क्वेश्चन बहुत इजी था कि डिसकंटिन्यूअस माइनिंग मशीनरी कौन सा है, तो हम बताए थे डिसकंटिन्यूअस या साइक्लिक, ठीक है ना। जो सिंगल बकेट मशीनरी होता है, सिंगल बकेट, वो सारा क्या कहलाता है, डिसकंटिन्यूअस माइनिंग मशीनरी। और एक एग्जांपल इसका है क्या, स्क्रेपर भी है, उसमें तो कोई बकेट वगैरह नहीं है, लेकिन स्क्रेपर फिर भी क्या है, वो भी साइक्लिक या डिसकंटिन्यूअस माइनिंग मशीनरी है। तो इसका आंसर क्या है, सॉवेल है, क्योंकि सरफेस माइनर कंटिन्यू प्रोडक्शन करता है, बकेट वाले एक्सकेवेटर भी कंटिन्यू करता है, तो ये कंटिन्यूअस माइनर मशीनरी हो गया। तो ये सॉवेल क्या हो गया, डिसकंटिन्यूअस माइनिंग मशीनरी। ये क्वेश्चन भी किसी किसी गलत हुआ, इसमें हम गलती किए, एक ऑप्शन हम ये जो 1 दिए हुए थे ना, 1 के जगह हम 0.1 दिए हुए रहते हैं, तो बहुत लड़के लोगों का ये भी क्वेश्चन गलत हो जाता है। इसमें क्या है कि बकेट फिल फैक्टर क्या होता है, actual volume of material inside the bucket divide by bucket capacity. तो बकेट फिल फैक्टर 0.9 दिए हुए हैं, हम एक्चुअल पूछे हुए हैं, तो अब बकेट कैपेसिटी भी 9 दे दिए, तो एक्चुअल कितना आ जाएगा, 9 इंटू जीरो पॉइंट नाइन, मतलब 8.1 क्यूबिक मीटर। तो ये किसी का गलत नहीं होना चाहिए था, लेकिन फिर भी गलत हुआ है। नीलेश का गलत हुआ है, नीरज का गलत हुआ है, सब मेरा आंसर नहीं आया था। क्यों आंसर नहीं आएगा यार, आंसर नहीं आने की क्या रीजन है ये सोचो। अगर इसी में हम दिए हुए रहते, क्या जानते हो, 9 डिवाइड बाय 0.9 दे दिए रहते हैं ना, तो बहुत लोग 10 क्यूबिक मीटर भी मार देता है। और अगर हम उल्टा भी दिए हुए रहते हैं 0.9 डिवाइड बाय 9, ये 0.1 होता था, बहुत लड़का लोग इसको भी मार देता है।
ठीक है ना, तो सब ध्यान रखना, ये सिंपल सा क्वेश्चन है। ऑडियोमेट्री विल बी प्रोवाइडेड, एक बार मैसेज कर देना यार, जो जो ग्रुप मेड नहीं हो ना मैसेज कर देना। तो फॉर्मूला याद रखने की जरूरत नहीं है, वो कॉन्सेप्ट समझना है कि बकेट फिल फैक्टर होता क्या है आखिर में, ठीक है ना, होता है क्या है बकेट फिल फैक्टर, ये समझना है। ये 90, अच्छा 90 इसका बोल रहे हो ना कि audiometry will be provided when noise level exceeds 90 dBA, ठीक है। ड्रॉपिंग और टेरेस कट, ये अधिकतर लोगों का सही होना चाहिए कि ड्रॉपिंग और जो टेरेस कट होता है ये बकेट व्हील एक्सकेवेटर का कटिंग मेथड है। 85 नहीं करना चाहिए था ना, हम बताए हुए ना, उसको रटने का भी तरीका बताए हुए थे कि ऑडियोमेट्री होता है और एक डोजीमेट्री होता है। तो डोजीमेट्री एक ए, ए वन में आता है, डी फोर में आता है, तो डोजीमेट्री लास्ट वाला है, इसमें 85 डीबी है, कम वाला दे दो, और इसमें ज़्यादा वाला 90 डीबी दे दो। इसका क्या हो जाएगा, bucket wheel excavator. Key cut is related with which machinery, key cut किससे रिलेटेड है?